आगे सब लो रिकॉर्डिंग ओन हो गया है न? कल हम लोग आउटलाइन देखे थे हैं तो आज हम लोग इस्टार्ट करने वाले कि इस्ट्री देखेंगे हम लोग टिक है मनला वो वर्ड कहां से आया है कैसे हुआ है उसका प्रस्तावनride के इसके क्या वब्यक्टिव है क्या इसका परडाइम है क्या वहते हैं ये सबावलोग देखेंगें तो सबसे पहले हैं कोई भी एक अशन सेल्ग सब्सक्राइब करके बना होगा तो यह हमारा एक स्टेंसन जैसे हम लोग दिखते हैं तो यह हम लोग का कौन से लेंग्वेज में अभी इंग्लिस पर लेकिन यह ओरिजनल ली कौन सा वर्ड है यह हमारा लैटिन तीक में थीचा फिट रिल्य ऐके ट सिरिक देजिओं ऐसे। कि एक मिन्स होता है आउट थेख है और उसके बाद इनसी हो खोए सेथ टेचिंग यह कौन सब्वासे हम लोग का लाइटिन ठीक है एक स्टेंशन में टी आता है इसलिए यह वर्ड हो गया लैटिन ठीक है यह लोग का वह गया इस लिया गया है जिसका पर्टिकुलर मीनिंग होता है एक होता है आउट इस प्रेशिंग मतलब जैसे हम लोग एक स्टेंशन वायर देखें आप लोग एक जगा दूसरे जगा आपने लेगा रहता है तो उसके से लिए गया है अब इस वर्ड की उत्पति कहां सी हो यह हम लोग दिखते हैं ठीक है तो उसके लिए आप लोग को तीन चीज़े जाना पड़ेगा सबसे पहले आप लोग को जाना पड़ेगा उसका मतलब इयर लिखा देता हूं एक टीन सिक्टी सिक्स एक यह है इसमें हुआ था एक्स्टेंशन वर्ड वर्ड एक हम लोग के वैज्ञानिक थे उनका नाम था जेम्स स्टुवर्ट जेम्स स्टुवर्ट ठीक है जेम्स स्टुवर्ड जी थे उन्होंने एक्स्टेंशन वर्ड की खोज किया था कहां किया था यह पेपर में आता है ठीक है उन्होंने किया था इंगलेंड में ठीक है कॉन सा इन यूनिर्शिटी था कैम्ब्रीज ठीक है 1866 की हम बात कर रहे हैं जेम्स स्टुवर्ड जी थे उन्होंने सबसे पहले एक्स्टेंशन वर्ड का यूज किया था कहां किया था कैम्ब्रीज में ठीक है तो इस वजह से इनको क्या बोलना चाहिए हम लोग को फादर आफ कि युनि वर्टा एक्सटी एक्सटेंशन एच मैं बताना बूल गयां कैंब र मेरि यूस किया था सब्सक्राइब कर रहे थे उसमें उन्नों किया था तो पहला जो वर्ड था इक्स्टेंसिन का कहा से अधिया उनिवर्सिटी एक्स्टेंसिन थे समाज़ इस बात को ओधूआ ठीक है तो सबसे पहले एक इस्तिमाल उनिवर्सिटी एक्स्टेंसिशन अगलता वो था था nuances सबसे पहला कहां से लिया गया बन गे खुशन आप लोग से अब उसके बाद यह होता है यह तो हो गया हम लोग का सब्सक्राइब यह प्रड़ कि बाद हुई अभी सिर्फ एक्सटेंशन वर्ड बोलाओ ना अब उसके दूसरा वाड़ आता है है एक थोड़ा सागे बढ़ते हैं यह यहाल यूसन होते जाता है बढ़ते जाते हैं अब अब जाते हैं लोग का एक्सटेंशन को हम लोग क्या कशरें की हुग में ठीक है एक्सटेंशन एक्सटेंशन अफिर सो समस्टिक है छो थे फिर से लोन यह बोला की एक्सटेंशन को है करेंगे कि की मिद्ध करेंगे कि चीज और अब उसके बाद आप लोगे पता है कि यूकिय से वाले जिएंग्लेंद में भी यूकि वाले लोग कि से रूप में करते लेकिन लोग क्या बोलते एक्सटेंशन को as a service तो नमें भी आ जाता है कि एस्टेंशन कहुंप से country में माना जाता है हम लह को क्या हो जाएगा युआ से यह वाला आप लोगों को वीजिबल है ना Color कि Black में लिखूँ तो सबसे पर जैसे एक्स्टेंशन वर्ड आया तो पहले 1886 छोटा एक्स्टेंशन इसले पहले आया फिर उसके बाद उसको एक्स्टेंशन सर्विस बोलते हैं यह होगा हम लोग का थोड़ा सा हिस्ट्री वाला वेग्राउंड कोई भी सब्जेक्ट होता है वो क्या होता है आ सांस किता एक होता है पहले देख लेते हैं साइन्स होता है आप लोग का एक होता है बेसीट और एक होता है एक ए tighten Okay लोग का कि जो नेट्रोजन बना नेट्रोजन यह कर रही है लिए के लिए तो क्या हो जागा हमारा एप्लेट सेंस होगा ना तो लोग बेसिक जो साइंस होता है नेचुरल इवेंट को बोलते हम लोग नेचुरल इवेंट अब उसके बाद उसको हम लोग क्या करेंगे कि ए वियुमन बेंग के लिए वे रमेंट के लिए तो हम लोग क्या कहला हैगा कि एप्लाइट सैंस है टीक है तो इस ही साब से मोटेंशन चाहिए एप्लाइटब में क्या होता है कि यह लोग किसे काम करते सब जादा भी है तो लोग अजया है ति इसन लिए यह क्या करने तो इसको पेपर में नाया आजाता है कोप्रेंट में यह बीएवराल अगर उद्र डीप में जाएंगे तो अगर पेपर में आप पूछा है तो एप्लाइट आजाएगा अंसर अगर और दीप पूछा है कही जैसे ब्हू की बात कर रहे हैं तो थोड़ा सा टफ करने के लिए बना सकते हैं तो एक्सिन से एक यूटेशन क्या है एप्लाइट बेहविर्वेरल साइन्स है ठीक है बच्चों दोटेशन बंजा तरह समझाए हम इसके बाद यह सब्जेक्ट तक फिलो सफी पिलो सफी किसी कभी होते हैं ना दार्शनिक सहास्त्र मतलब वो सब्जेक्ट किस टेप का काम करता है तो जो फिलो सपिया इसका है हम लोग का क्या काम है टूटीच प्यूपल हुआ हमारा फिलोसपी क्या है टूपीछ प्यूपल हाउ टू तिंग रही नौट वाट तू तुटिंग जो मारे किलिटर इस्टेशन अभू सका फिलोसपी कि सिद्धान्त में काम करता है तो टूट इच प्यूपल को क्या करने टीच करना है कैसे करना है उनको हाउट तुछ नौट वर्टोऑ दिंग की मतलब कैसे धूरचना है ये बताना क्या सोच ये निवताना है बात समझे ऐसी क्या करना है है यह नीगरता लिग किसान नोग हो फॉर्मर जो फार्म मोंन है यह कोई भी हो यह हमारा क्या हो फिलो सफी के तहाद आथ हम लोग काम करते और फिलो सफिह हमारे एक टेंशन कब को थीज क fakmosu नॉट वाट you कि अंट है ठीक है कैसे सोचना है ये बताते हम लोग क्या सोचने ये नीव बताते हम है यह उसके बद्यों लोग का फिलोसपी देख लिए अधीर सिसका हम लोग देख लेते हैं किया अब्शेक्टिव ठीक है जैने प्सट्राइह जरा अब्जेट्टिव में हिए लोकिक आई न확स्た तू डेवर्ण तू धिवलप थो देवलप फार्मर्श फार्मर्स का डेवलप मखकरना डेवलापमेंट जो तो तीन चीजें होती है एक होता है एक लिए ऑनको लोग को डवलप करना है न लुए पैसे के मामलें में लोग उनको बढ़ा दिये पिर उसके बाद सेकेंड मागा कल्चरली ठीक है कि जो जी आई टैग हम लोग देते हैं किसानों को तो उनका कल्चल संस्कृति संवरिद होता है ठीक exploitation के माध्याम से क्या करने को संक्रिद्ध करना है उनको ठीक है आर्थी गुरुप से करना है क्या घृचंटी बढ़ानी है उन्के कल्चली में मकलब समाजी सांस्कृिति की सांस्कृति कूर से समरीद बनाना है पर स सुचला फिर immensely से उनका उस्तर है जोंकी मैंने देखा जाता है ऐसे हमेरे समाज में नाइक है उनको समाज में बहतर हम लोगी स्टेटस दिला सके कि किसान भी कि Argya आसान होता तो हरगी कीसान होता तो इसलिए उनको हमारे एक्स्टेशन का यह है तीन चीज़ हमको एकोनोमिकली कल्चरली सोसियली उनको डिवलप्मेंट करना है कैसे करेंगे एजुकेशन के द्वारा करेंगे तो यह हमारे क्या हो गए उद्देश यह कि ठीक है बच्चों उद्देश समझ गया है हो फंसकर जाती है हम लोग इसके फंग्शन यह के से मितलब इसके कारे कैसे करते हैं यह दिखते हम लोग में हम लोग को क्या करना है तो ब्रिंग डिजारेबल चेंज के क्या है मतलब जो किसान है यह जिए जु टार्गेट ओड्येंस है उनके में δिजरेबल एकुत इसे समाज में हम लोग मोबाइल को लाए लेकิन कई लोग मोबाइल का जो यह से बच्चे लोग बिगड़ रहे को जय होगें हैं उसके लोग सारे गेंज केल रहे हैं समझ गें के में कि सानों के में desirable चेंज करना है जो हम लोग चांते वानशीत वाले की से करेंगे हम लोग इसको भी तीन टैप से करेंगे डानी कि नॉलेज को क्या करेंगे इन रिच करेंगे अपग्रेड करेंगे इसके बाद तो उनका क्या करना एटि यूड जो रहता है उसको क्या करना है लोग को फैबरेबल बनाना है अब भी आप शच्कतिस गड़ में देखे होंगे ट्रांस्प्लंटिंग किया जाता है क्या बहुत जदा तो वहां पर मैंने देखा है कि अभी तक ट्रास्प्लांटिक यूज नहीं करते हूं लोग को की लेबर की कमी है अचा टैप का तो लोग का एटिट्यूट फेवरेबल नहीं है ट्रास्प्लांटिक में टाइम लगता है पानी चीए रहता है तो हम लोग को फेवरेबल अबाइक्वग्येुट और स्कील के फंक्शन भी समझ में आया है यह सर्थ नोश के बारे बंदम मोंने आप लोग को यह प्ध trails को क्या बनायात है तो आंखнеक्य अगलत देख्टेंचार ने कि उस्षोल के आंगरोग सघ्लाइब्स को वहता है कि एडिद्टेंस था अंगे में उनको में मतलब चमता का निर्माण करना हैं लोगको कैपिबिलीटी उनका चमता जिस से क्या करें अच्छे अच्छे च्छे टेकलोजी का यूजच कर सके या फिर अच्छे से निर्ना ले कि चम्ता का निडमार करने हम लोग किसके द्वारा करते हैं उनका इसकी बढ़ा करके सब करते हैं न तो एक्स्टेंशन एजूकेशन क्या होगा हमारा प्रोसेस है लाज़ेश का प्रोसेस है डिवलप्मेंट फार्मर्स एप अपिबिलीटी ठीक है ओन देर देर ओन सीच्वे है उनके सिच्वेशन कमांड दिना है उनको किसानों का समस्या का समधान करना है उनके ही सिच्वेशन पे ठीक है तो एक्स्टेंशन हो गया अब उसके बाद आते हैं टाइप सॉप एजूकेशन अब लोग को समझ में तो आ रहे हैं ना इस पहुंत इजी टॉपिक है अभी तो तो आप लोग का एजूकेशन का जैसे मैं टाइप की बात करूं तो पहला होता है पॉर्मल पॉर्मल ड्रेस आप लोग यूज़ करते हैं ठीक है उसी टाइप का है में लोग का फॉर्मल एजूकेशन फिर इन फॉर्मल और थर्ड आता है नॉन फॉर्म नॉन फॉर्मल ठीक है तीन टाइप के होते हैं फॉर्मल एजुकेशन क्या होता जैसे आप लोग कॉलेज में पढ़ रहा है इसकोल में पढ़ रहा है फिट्ट कैरिकूलम है ठीक है यह उसके थोड़े से अट्रिबूट से फिट्ट कैरिकूलम खिट्ट कैनी कौलम क्रोनोगो लो ACT ग्रेडुट ग्रेड़ मतना जैसे आप लुग प्रेमरी इजुकेशन लाहर करते हैं प्रुसके बाद जाते हैं अप लोग मिडिल में मिडिल के बाद प्रोफेसर प्रोफेसर फिर उसके बाद दीन डारेक्टर फिर वाइस चांसलर सर तो यह सब क्या होता है है रार्की इस्ट्रक्चर्ट होते हैं ठीक है है और यह इसके क्या होगा चार हम लोग के एट्रीबूट्स हो गया मतलब यह चार चीज़ हुआ तभी हम लोग को फार्मल एक्षान कहला आएगा वह ठीक है इसमें सिल्यवस होता है फिर्ट केरी गुलम है क्रोन लोजिकल ग्रेड़ है हार्की स्ट्रक्चर्ट है है इस चार उसके क्या होगा है हमारे फार्मल एक्षान के एट्रीबूट्स हो गया समझ गई इसको समझ गया है अब उसके बाद हम लोग आता है इन फॉर्मल ठीक है फॉर्मल के बाद आता है इन फॉर्मल जैसे आप लोग डेली लाइफ एक्स्पिरियंस बड़ों का आदर करना कहां पर सिखाया गया आप लोग को घर में सीखें आप लोग अपने लियर लाइफ एक्स्पिरियंस से ऐसे बड़ों से बात करना कैसे उनका आधर करना है घर में सिखेंगे ना आप लोग कोई स्कुल में अलग से इसके लिए सब्जेक्ट नहीं होता है पढ़ाया नहीं जाता है ठीक है तो या फिर आप अब लोग क्या करेंगे आउट आफ इसकोले जो के सब जहां पर यह चारों ट्रीबुट नहीं होंगे तीक है मैं अपने से हम लोग कर रहे हैं यह से अब लोग को पढ़ा रहा हुं तो आप लोग का नीड है ना तो प्रॉसके बाद लर्नर सेंटर में हैं अब लोग सब्जेक्ट चरहा है आप लोग मध्य में हैं कि बच्चों को क्या और मैं आप लोग को पढ़ रहा हूं इस की इस अब से पढ़ा हूं कि दिसक्त क्या हुआ है ज़ाता है और यह प्लेसि बन कैसी भी यख़ और यह पे जाता है टेलबन féla को अब किसी भी टाइस में पढ़ा रहा हूं लेकिन मां वांदेअ साथ को पढ़ारा हूं तो यह चल रहे क्या आप लोग का ताइम पर प्टीकुलर अपने अपने अकॉर्डिंग फ्लेक्सिबल है ना यह हो गए हमारा नवन परमर्द इसी साथ से एक्रिकल्चर एक्स्टेशन से एजुकेशन के अंतर गागा कि बताइए कि इन फॉर्मल कैसे होगा कि नॉन फॉर्मल लोगना किसानों को मैं रात को जैसे पढ़ाया ठीक है तो वह उनके लिए सेंटर उनके लिए अलग से मैं सिच्वेशन क्रियाट के पढ़ा रहा हूं न उनको और इन फॉर्मल डिली लाफ एक्स्पीरियंस जो सिखत होता नहीं है वह सीख जाते हैं लोग लेकिन उसके पर्टिकुलर नाम देना पड़ेगा न कि अब घर में मातर पीता से कैसे बात करना है बड़ों कादर कैसे करना है नेस्टनल एंथम के टाइम में आपको जब खड़े हो जाते हैं सम्मान करते हैं तो यह किसी दूसरे एक कि आपको इसकुल में मतलब पर्टिकुलर पढ़ाया जाते हैं लेकिन सब में इन फॉर्मल लिखा हुआ है कौन से बुक में आप मुझे भेजेंगे उसका फोटो आरून का त्यान का हां सब्सक्राइब आप मुझे भेज दीजिएगा मैं उसमें चेक करके आपको बता दूंगा ठीक है अरून का तो अगर समय पूछे थी अगर कुश्चन अगर इससे पूछा जाए तो एंसर नॉन फॉर्मल सही हो सब्सक्राइब करना पड़ेगे नहीं को है कि यह सब तो यह उसको मैं देखिए हाँ एक बात और बता देता हूं आप लोग को मैं कि जब भी आप कोई सब्सक्राइब के रिफरेंस देंगे तो बुक जो होता है ना वो दो ही बुक को फॉलो किया जाता है पेपर में एक हो होता है standard handbook होता है और एक होता है आप लोगा टेक्स्ट बुक को फॉलो किया जाता है और उनका त्यांच जो बुक है वो बुक नहीं है वो नोटस है ठीक है वो कंपाइलेशन किया गया हुआ है किसी के दवराड़ा लिखा नहीं गया है वो ठीक है नेवरा सून्दा का कुछ नहीं बोर रहा हूं उसके लिए फिर भी जब भी आप कोश्चन पेपर में आप देखने जाएंगे कोई भी कोश्चन को दावापत्ति करेंगे तो वह जीएल रेका जैसे बूख है स्टेंडर्ड बुक हम लोगे इस्टेंशन मानते हैं अभी तो हैंडबुक आ गया है तो उसका रिफ्रेस्ट दिया जाता है तो नेच टैम मैं आप लोग सिखा दूंगा कि कैसे दावापत्ति किया जाता है मैंने अपने पीच्डी में सव में से 18 कोशन में दावापत्ति किय है ठीक है बच्चों किसा यह सर्थ यह हो गया है एक नया टॉपिक देखे इसी नहीं है टीचिंग लर्निंग प्रोसेस टीचिंग लर्निंग टीचिंग में स्क्राइब होता हिंदी में हुआ कि हमके जी लर्निंग कि बाद करें तो यह लिखनमने टीचिंग होता है टीचिंग मतलब पढ़ाना और लर्निंग मतलब सीखना थीक है तो हम लोके और रिरे मैं एक चीज़aces उलिखा ना भूल गया आप लोग को आप लोग इनिवर्सिटी एक्स्टेंशन फादर लिखे ना जेम्स विश्टुवर्ट को जलो मैं लुह लीघंब लगाँगा इसको ठीक है तो टीचिंग लर्निंग प्रोशेस्स एक इस ने दिया था लिगां ने धियत था जी पी लिगन से कहें लास्ट हमें फादर्स लिखाओंगे लिख लिखे जेगे सब गेत जेपी लिगन ठीक जेपी लिगन साहब थे उन्हे प्रॉसेस क्या होता है क्रीटीं लविए पिक्र इलब के ἢ। इसे मैं आप लोका की लिए किया हूँ राउ और भी आ रहा हूं आप लोग को लाइंस से देख करके मैंने क्या ठीकर किया है कि अटेंशन इंट्रेस्ट डिसायर आप लोग का देख करके मैंने क्या किया है एक सिच्वेशन क्रियेट किया तो यह होगा हमारे टीचिंग लर्निंग क्या होता है हमारा सेल्फ एक्टिविटी होता है कि आप लोग अपने से सीखते हैं ना कि खुद से सीखना पड़ता है लर्निंग का सिद्धान आप लोको पता है न आप लोको सीखना है तो आपको खुद आ गयाना पड़ेगा तो आप मैं आपको टीचिंग करके चले जाओंगा लेकिन आपको खुद का सेल्फ एक्टिविटी नहीं होगा तब तक आप उसको अधी का सिट्विटी आप करते हैं अगे रिजटी लर्निंग किस ने दिया था आओ अब उसके बाद हम लोग आ जाते हैं कर से एफ इफिट्टीव लर्निंग अब लोग की बात करेंगे हम लोग कि इस चीज़ की बात कर रहें एफेक्टिव लर्निंग जैसे आप लोग अभी लर्न कर रहे हैं तो उसमें पांच ऐसे तत्व हैं मतलब 5 elements हैं कि इतने elements हैं इस पाइप elements of effective learning मिंस मैं आप लोग को जो पढ़ा रहा हूं teaching कर रहा हूं और तभी फेक्टिव होगा जब यह पांच element अच्छे से मिलेंगे ठीक है अगर एक भी enforcement सही से नउने मिल पायगा उसमें गवीं होगी तो यंशिद लिओ नहीं होगा लाइल्ट होगा जैसे मैं आप लोग whopping बदादेता हूं रोखो तो मत जाने दो थीक है यह मैं रोखने के लिए बोर नो कि जाने के लिए बोर रहा हूं कि चै Sakuraram कि अब लगाया है हाँ वहीं बोल रहा हूं तो यह अभी आप लोग का लर्निंग हुआ कैस्ट नहीं से कि नहीं पाए नहीं हो पाए आदा हुआ अदा कंप्लीट हुआ पूरा नहीं हो पाए ना तो मैं जैसे इसे लिखूंगा रोको मत जाने दो ठीक है रोको मत पर लगा दूँगा रोको मत चाने दो ठीक है तो यह हम लोग का लर्निंग का जो टाइप होता है वह भी देखते हैं कि वह कैसे फेक्टिव होता है जब तक मैं इस्ट्रक्शन अच्छे नहीं दूँगा तब तक आप लोग सीख पाएंगे क्या नहीं सीख पाएंगे तो फा के बाद उसके लियर को पढ़ाने के लिकोन होगा अ कि अब उसके बाद मैं आप लोग को एक परती कुलर सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूं तो मेरे पास क्या भी प्रजेक्ट का मैटर है कि मुझे क्या पढ़ाना है ठीक है फिर उसके बाद आ जाएगा हम लोग का फिजीकल फैसलिटी आप लोग एक पर्टिकुलर रूम पर बैठे होंगे जहां पर चारों तरब दिवाल होगा ठीक है पंका चार रहा होगा लाइट्स लगे होंगे ठीक है फिजीकल फैसलिटी फिर उसके बाद आजाएगा टीचिंग एड्स हुकर है actors टीक है यह मारे क्या हो गए पांच हो गया है तो पहला क्या है लर्न की लेर्न को पढ़ाने वाला क्unta है टीचर फिसर पर पास क्य क्या है सब्जेक्ट मैटर पिर हमारे पास है फिजिकल फैसिलिटी ठीक है फिर उसके बाद हो गया हमारा टीचिंग एड़्स अब देखिए सबसे पहला लर्नर है तो लर्नर का क्या है सेंटर एलिमेंट बोलते हैं इसको कि इसके भी रट टीचिंग लर्निंग प्रोसेस कंप्लीट हो सकता है गया तो यह हमारे लर्नर हो गए सेंटर एलिमेंट है यह पेपर में आता है कि एफेक्टिव लर्निंग में सेंटर एलिमेंट क्या होता है ठीक है यह हमारे लर्नर की बात हम नहीं किया ठीक है लर्नर का संबंद टीचर से ऐसे करके यह पूरा बनेगा ठीक है कि तब के साथ क्या है को रिलेटेड रहे गए यह बना लीजिए फिर उसके बाद मैं सबको समझाता हूं कि कैसे कंप्लीट हो गए है कि देखिए लर्नर है सेंटर लीमेंट है लर्नर को सब्जेक्ट मेंटर के बारें पता होना चाहिए कि टार्गेट ओडियांस कौन से बैच की है कौन से ब्रेग्राउंड से आई हुई है उनका एज क्या है जुक्या है जुक्या क्या है यह सब पता होना चाहिए टीचर को फिर उसके बाद पटेवलर सब्जेक्ट मेंटर होता है जैसे राइस में ब्लास्ट लग गया है ठीक है तो लर्णर जो किसान है अब उनको सिखाएगा कौन टीचर मतलब जो एक टेंशन एजेंट होते हैं हमारे आरी वारी ची हो हो गया ठीक है आर यहो मैं फार्माट के के से बता रहा हूं ना सब जगा फालो नहीं हो गए तो उसके पार सब्जेक्ट मेंटर होगा कि ब्लास्ट के बारे में वह लिट्रेचर लाएगा तो जैसे पढ़े लिखे किसान है तो मैं लिट्रेचर दूँगा समझ जाएंगे अगर कम पढ़े लिखे हैं या बिल्कुल भी पढ़े लिखे नहीं है तो उनको मैं क्या दिखाऊंगा वीडियो माद्यम से दिखाऊंगा कि ऐसा होता है कि तो वह जब कमिनिकेशन के टाइप पढ़ेंगे उसमें देख लेंगे हम लोग तो उनके पास क्या होता है सब्ज सब्सक्राइब करें तो उनकी लिए वहां पर माइक वी वस्ता कर दी हम लोग किसानों को समझाने के लिए वीडियो लेके आके दिखा रहे हैं तो यह हमारा होगे फिजिकल पैसलेटी जैसे इस इसकूल में आप लोगा पढ़ाने की बात करूं तो एक पटिकलर रूम होता ते हैं और उसमें पंके लाइट क All的 हैं अगर आप चात्म पर रहे हैं मतलँ रूम पर पढ़र में चात नहीं है तो क्या पढ़ाियाच्य ठैकफिष्टा जूव्ड है बहुत ज़रूरि है उसके बीना हम लोग पढ़ाने सकती किसानों कोय खुद नीं पढ़ सकते किया बाडेयो वीजुल टिवी के माधव से उनको दिखा सकता हूँ या फिर शाट बोर्ड है है शाट बोर्ड के माधयम से वह इनको को सिखा सकता हूं ना या फुल हई तंग पर on कि अगर यह पांच यह अच्छे से मिलेंगे ठीक है तब जाकर के क्या होगा हमारा इफेक्टिव होगा अधर्वाइस एक भी कम ज्यादा हुआ लर्नर हमारे समझने वाला नहीं है या टीचर कमन नहीं पढ़ाने का तो अच्छे सो पाएगा क्या कि इसको भी किस ने दिया है हमारे लिगन सब्सक्राइब इसके लीचा है दो है। लिगनट्यन सिह स्प्वन अगर आप सेंट के त्यारी कर रहा है तो आपको पांच TOPIK权ता होना चाहिए अगर वेरश्यूकत्ी ट्यारी कर है तो किसी ने दिया यह भी पता होना चाहिए एक संटाने किमा में इस रिशी को अच्छे से क्लियर हुआ अब उसके बाद हम लोग देखते हैं इसका पैराडाइम पैराडाइम उपेक्टेंशन मतलब यह की छेत्र में इसका पैटरन बोल दूम है या मॉडल्स बोल दूम यह भी जब मॉडल्स बोल सकते हैं इसको ठीक है लग की शेत्र में काम करता है कोई बी सब्जेक्ट रोब जैसे होटी कि एक्सटी एन ऐसे लिखूंगा समझ जाने एक्सटेंशन लिखा ठीक है इमेंसी पेट्री और मेट्यू और तीसर हमारा हो जाएगा इन्फॉर्मेट्यू और फोर्ट वन हो जाएगा हम लोग का पर सुवेसिव मैं पाट करेंगे इंपावर्मेंट अब के इम्पावर्मेंट और फार्मर्स यूथ ठीक है अगरallas का सकति करन की बात करूंगा तो कौन से अंतरगत आजՂगा इमिन सी पेट्री अब उसके बाद फॉर्मेटिव जैसे हम लोग क्या करते हैं शुमर रिशोर्स का डिवलप्मेंट करते हैं ठीक है जिए ट्रेनिंग देते हैं किसानों को उनका इस्कील बढ़ने के लिए नस्त्रेटेऽर देते हैं निज में एड़ देते हैं तो यह मोरandır किसान कर रहे हैं किसानों को सिकार हैं हमारा मिमेन सीं ज 노 करने चैनल सब्सक्राइब करेंगे ट्रांसपर आप टेकनोलोजी करते हैं लोग मीडिया के माधियम से मोबाइल के माधियम से टीवी के माधियम से उनको क्या कर रहे हैं लोग इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं सूचना ठीक है जैसे आप लोग देखें हैं कि बाढ़ वड़ाता है उससे पहले ही अवेर्निस किया जाता है आज इस दिन बाढ़ आने वाला है मैं अब आपको बताएं ना प्रेडिक्शन करते हैं फॉर्कास्टिंग तो यह हमारा किसके अंतर गता जाएगा इन्फॉर्मेटिव इ इड़एजरी वरक हम लोग देंगे उनको पर डिपाइजरी वरक अगर उनको हम मेरे हैं तो क्या हो जाएगा पर्सुएशिव परसुएशिव मतलब उनको पर्सुएव करना ठीक है रिक है थी करना इए हम लोग आपजीक्टिव क्या कि सन्कॉण करके उपने टेक्नोलोज पेटरी की बात करूंगा मिसक्राउं इंपाउरमेंट की बाथ होगी औरमेट्या दाफ्मेशन करेंगे फिर इंप फार्मेशन दे। पतेज्वाजी को फिर एड़ वाय दरूर्यतेरीड या मे एक स्टेंचान से अन्य पे से वह匪ा पुकछ से हां गए करेंज प्सक्राइब अग्सिस्टों आ सच्टो थी पर सब्सक्राइब भूर्ब और इनको वर्लड में भी बोल दते हैं तो ये पेपर में आ सकता है एंप oring में एक प्रेस्टे उकेशन के बला तो जैन यह के लिए और उसके तो आप एक्टेंशन इन इंडिया यह कौन है हमारे डॉक्टर के एंशिंग क्या ना महिंका डॉक्टर के एंशिंग तो तीन टाइब के फादर हो गए जेम्स इस्टुवर्ड जी जो थे वो कहा थे फादर आफ इनिवर्सिटी एक्टेंशन क्यों बोलते हैं उनको फादर आफ इनिवर्सिटी एक्स्टेंशन हमारे हो गए और जेम्स इस्टुवर्ड इन्होंने पहले बार सब्द का यूज किया था और वो भी कौन सा वर्ड था इनिवर्सिटी एक्स्टेंशन ठीक है कि एई इना समय में आपलो कौ कि एिटने समय में है पलो को पूरा नाम तो मुझे भी नहीं पता है मैं पता करके बता दूँगा आपको डॉक्टर केन सिंग ही बोलते थे साथ कमल नरायन सिंग हो सकते हैं मैं कंफर्म करके बताऊंगा आपको अभी तक ऐसे मतलब इस टेप का फुल फर्म होला नाम आया नहीं है सबसे नहीं है और कोई डाउट है आज के क्लास में कि इंग्लेंड में इंग्लेंड में केंब्रेज उन्वर्सिटी जो है वहां कि आज कि आज कि आज समझ में है आप लोग को अच्छे से कि कि कल के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे सोटर इसका फूल फाम होता है एडिस पढ़ेंगे एडकास पढ़ेंगे ठीक है और उसके बाद एक टेंशन के प्रिंस्पल पढ़ेंगे कि क्योंकि यह सब में ना मतलब सोटर है इसमें भी पांच है टूटल अलग अलग फिर उसके अधिकास में भी च्छाह है तो बहुत टाइम लेता है ठीक है तो थोड़ा सा टाइम कंजुमिंग है तो कल इसको हम लोग देखेंगे ठीक है पढ़कि आ सकते हैं आप लोग कल सब्सक्राइब ना उसका एरिया जैसे नहीं बोते हैं हम लोग लोग पयरतेर मोड़र मतलब कौन-कौन से एरिया में काम करता है कहां का अलग-अलग जैसे मैं करें लिए क्वाइब काम करूंगा सब्सक्राइब करूंगा प्लावर फ्लोरी कल्चर ऐसे करके लोग चार टैप के एक्स्टेंशन होते हैं ठीक है अगर इंपावर्मेंट करूंगा मैं महिलाओं का किसानों का तो इमेंस से पेटरिम चले जाएंगे अगर उनको ट्रेनिंग रेनिंग दे रहा हूं फॉर्मेटिव एक्स्टेंशन हो जाएगा इट फॉर्मेटिव फिर पर्स वेस्टी वर्क दे रहें तो यह उसके अलगलर नियुक्त आदे आथा पर किसी को कुछ नहीं है प्रिया आपको समझ में आया है सेलो फिलोसोफी मतलब मेरे को थोड़े से डाउट था कि वाल बताया थे एक्रेट एजुकेशन को फिलोसोफी था कि हमें मतलब कैसे वर्क करने उसे बताना बलकि क्या वर्करना उसे नहीं करताना ऐसा मैंने उल्टा समझ गया आप का सर्व फिलोसफी हाउ टू थिंक कैसे सोचना है कैसे सोचना है यह पता करने हमको नकी कि क्या सोचना है चलो इसको लिखोगे तो यह भी लिख सकते हो केल से एन हरने ने बताया थे सब्सक्राइब करते हैं इसको आप पहले पता होना चाहिए तब ही तो उसको हम जानेंगे कि फिर कैसे होना चाहिए ना कि मतलब कि आए वो तो सब लोग बता कर सकते हैं कैसे पढ़ाना है कैसे उनको समझाना है टार्गेट ओडियंस को यह पता करना हमको अब यह क्या इंगली के वह ज्यानी करें लोग ठीक है कैल से नहर ने अब अपने देश में लोग ने दिया इस चीज को तो फॉलो होता ह के इसे डिए स एसे बता हैं किया इसे वाले मानती ही निए बहुत है और आ पैसा लिए जाता है ठीक है anarchी अार्यवर का ने किसी को पंने आपने जो यूसे वाले हैं जैसे गुड़ो बेस्ट होता है रूड़ तो या सवेटर वह कंप बेस्ट अबहस्ट की जो क्या बोलतेंग ईसको नसे बेटा थे अहलुटा मानता है सिर्सेंद तीक है सटेंटिक घंते हैं त्यूशा है ते 건 okay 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 good night to all of you good night thank you